गुड मॉनिंग स्टूडेल जैस्वामिनरंड आज हम लेशन नम्बर त्री करुका पड़ेंगे करुका का मतलब होता है निरोगी करुका मतलब निरोगी स्टार्ट कर रहे हूं ध्यान से सुनेगा एक पक्छी अस्ती सा आकासे अत्र तत्र गचती स्टूना पुना वदती करुका कर निरोगा भवती करुका मतलब कर निरोगा भवती एक पक्षी है वह आकास में यहां वहां घुमता रहता है गचती मतलब यहां वहां इधर उधर आता जाता रहता है स्टूना पुना वदती करुका और वह बार-बार कहता है, पूछता है कि कौन निरोगी है, निरोगी कौन है पक्षी द्वारम द्वारम अटती, एकम एवं प्रशनम पूछती, जना उपहासम कुर्वनती, कोपी उत्तरन ददाती, पक्षी निराशा भवती पक्षी द्वार-द्वार जाकर पैठता है, अटती यनिरूखता है, एकम एक प्रशनम पूछती, और वह सभी से सिर्फ एक ही प्रशनम पूछता है जना उपहासम कुर्वनती, और सभी लोग उसका मजाक उड़ाते हैं, उपहास करते हैं, कोपी उत्तरन ददाती, लेकिन कोई भी उसके सवाल का जवाब नहीं देता है पक्षी का सवाल एकी रहता है, कि कौन निरूगी है, पक्षी किसी का उत्तर नहीं पाकर निराश हो जाता है फिर आगे पढ़ेंगे, सवन गच्छती व्रिक्षे उपविस्ती चा प्रिक्षश अधा वैस दसी वाण भट अस्ती पक्षी पूना वदती कूरुकू कौरुका इती वाण भट स्रूनोती वह वन जाता है, वन की ओर जाने लगता है, व्रिक्ष उपसती चा और एक पेड की डाल पर बैठ जाता है व्रिक्ष शाधा वैदस्ती वाण भट अस्ती, व्रिक्ष के नीचे वाण भट रिशी जो रहते हैं, वो ध्यान करते हैं पक्षी उनसे पूना पूछता है, पक्षी पूना वदती, कौरुका कौरुका निरोगी कौन है इती वाण भट सुनोती, ये कौरुका का मतलब होता है, कौन निरोगी है, ये सब्द कौन सुन लेते हैं, रिशी वाण भट सुन लेते हैं सहवदती, हीत भूक, मीत भूक, रीत भूक, इती, अर्था अस्ती, यह हीत कारी भोजनम करती, यह मीतम भोजनम करोती, रिशी कहते हैं जो हमारे भूक है, वो हीत कि लिए हो, मीत के और ईती के हिसाब से होने चाहिए अर्था अस्ती, इसका यह अर्थ हुआ और हमें भीत कारी भोजन करना चाहिए, और जो हमारे स्वास्त को सही रखे, ऐसा भोजन हमें करना चाहिए आगे हैं मौसम के अनुसार भोजन करना चाहिए जो हमें निरोगी काया दे सके संतुष्ट पक्षी रिशी के पास से वापस आ जाता है रिशी के पास आ कर समी पाकर रिशी को नमस्ते करता है और फिर अपने पूना इस्थान पर चला जाता है अंतरम स्वाइस्थानम गच्छती अपन स्थान को लट जाता है यह वाला चेप्टर जो है उसका मैंने हिंदी में ट्रांसलेट किया है आगे पार्ट में मैं आपको इंग्लिस टांसलेट भी बताऊंगे और हम नोट बुक में भी लिखेंगे तब तक के लिए धन्यवाद